स्टेट हाईवे की खस्ता हाल पुलिया के कारण निकलने वाले हजारों वहनों को परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है लेकिन प्रशाशन इस और कोई ध्यान नहीं दे रहा है खस्ता हाल पुलिया के कारण आए दिन दुर्खटना होने का डर पुलिया से निकलने वालों को बना रहता है वही प्रशाशन की ना सुनी से परिशान युवाओं ने चलाया हस्तक्षार अभ्यान और तैसिल्दार को ग्यापन सौपार आंदलन की चेतावनी दी है दमोजिली के जवेरा में दमोजवलपो स्चेट हाईवे की मुख्य सड़क मार्ग के पास एक पुलिया खस्ता हाल है हाईवे से निकलने वाले हजारों वहनों और पैदल चलने वाले रहागेरों को खासी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है कई बार बाइक सवार और रहागेर सड़क दुर्खटनाओं के शिकार भी हुए है वहीं सड़क मार्ग की इसी खुली पड़ी पुलिया के पास एक निजी स्कूल होनी के कारण किसी बड़ी दुर्खटना का अंदेशा बना रहता है लेकिन प्रशाशन का ध्यान इस सौन नहीं जा रहा है जिससे परेशान होकर यूवा इस्थानीय जागरोक यूवा दीपक सेन के नेत्रतों में लगातार बीते एक महीने तक हस्तक शार अभ्यान चला रहे है जबकि कई बार अलाके के यूवा और नगरवासियों ने अपने अपने इस सर पर तहसीलदार SGM प्रशाशनिक अधिकारियों सहित रोड निर्मान कंपनी अधिकारियों को ग्यापन सौप कर आमजन की पीडा से अधिकारियों को अवगत कराया है उसके बाद भी कुछ नहीं हुआ तो फिर सभी यूवा तहसील कारले पहुचे यहां पर पुलिया जाम होने की वजए से बारिष्ट अपानी धरों में भर रहा है जिए रामवाशियों के आद्वरेग पर मोटर ने रिक्षन किया कि वहां पर देखा गिया कि पुलिया जाम है जिसके तरुपानी नहीं निकल पा रहा है तो सदार पर पर पुलिया को हटवा के वहां पर नाली की वेवस्ता बना दी जाई थी MPRDC से संपर्क किया कि MPRDC के द्वारा पुलिया निर्माण के लिए समय अवधी की मान की जाई है इस दोरान वेटल पिज वेवस्ता के रूप में आज और तल के बीच में वहां पर पुलिया निर्माण करवा दिया जाए था और भबिश्य में जैसे ही एप्रूवल हो जाए था तो बड़ी पुलिया निर्माण हो जाए था